हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चिकन काठी रोल की रेसिपी। हम एकदम सिंपल तरीके से चिकन काठी रोल बनाएंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका बेस बनाकर रेडी करेंगे। बेस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा ली है और हम इसमें नमक डालेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और इसके बाद हम इसका एक स्मूथ चिकना डो बनाकर तैयार करेंगे, जो ना बहुत ज़्यादा सख्त हो ना बहुत ज़्यादा नर्म हो, ऐसा जैसा हम रोटी के लिए बनाते हैं। तो हमारा जो डो है गूंदकर एकदम तैयार हो गया है। अब हम इसको आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब हम काठी रोल के लिए स्टफिंग बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ये बोनलेस चिकन लिया है, जिसके छोटे-छोटे क्यूब्स में पीस कट कर लिए हैं। और यहाँ पे मैंने ये आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली हैं, जिसको बारीक कद्दू क्रश किया है। हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर लिया है, half tea spoon chilli flakes लिया है, half tea spoon red chilli powder लिया है, हाफ टी स्पून नमक लिया है और एक चम्मच मैंने लिया है कस्तूरी मेथी, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक कटोरी मैंने दही ली है, 150 ग्राम दही है, बहुत गाढ़ी दही ली है मैंने, एकदम थिक दही यूज़ करेंगे हम इसका मैरिनेट रेडी करने के लिए। तो सबसे पहले हम इसका मैरिनेट बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे दही को थोड़ा सा फेंट लिया है और उसके बाद हम सारे ड्राई मसाले इसमें मिला देंगे और इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे दही के अंदर। तो हमारे सभी मसाले दही में अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। अब हम इसमें जो हमारे पास चिकन क्यूब्स हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो चिकन पीसेस पे अच्छी तरीके से कोट हो जाएं। तो हमारा जो मैरिनेट है वो बनकर एकदम तैयार हो गया है। अब हम इसको हाफ एन आवर के लिए फ्रिज में रख देंगे रेस्ट करने के लिए। जब तक हमारा मैरिनेट रेस्ट करने के लिए रखा है तब तक हम इस रोल के लिए बेस बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का पोर्शन ले लिया है, जिससे हम यहाँ पे एक बड़े साइज़ की रोटी बनाकर तैयार करेंगे। ये रोटी बहुत ज़्यादा पतली या बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा जिस तरीके का हमारा paratha होता है उसी तरीके से हम इसको बनाकर रेडी करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर लेयर वाला paratha भी बना सकते हैं। तो अब हम इसको अच्छी तरीके से बेल लेंगे। हमें थोड़ी बड़ी रोटी बेलनी है क्योंकि मैदा जो है सिकते सिकते थोड़ा सा छोटी हो जाती है। तो जितनी बड़ी आप इसके लिए रोटी बनाएंगे उतना अच्छा आपका बेस बनकर तैयार होगा। तो चिकन काठी रोल के लिए हमारा बेस बनकर एकदम तैयार है। अब हम इसको सेक लेते हैं। तो मैंने गैस पर एक तवा रख दिया है जिसका फ्लेम मीडियम टू हाई है। अब हम इसको अच्छी तरीके से सेकेंगे। यहाँ पे हम पहले इसको सिर्फ रोटी की तरह सेकेंगे, हम इस पे ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे।
और सभी रोटियों को बनाकर एक जगह रख लेंगे। अगर आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ पे paratha बना सकते हैं, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले इसको रोटी की फॉर्म में बनाकर तैयार कर लूँगी। कितने अच्छी तरीके से हमारा जो बेस है वो ऐसे फूल रहा है। हम इसको दबा दबा कर सेक लेंगे। इसी तरीके से हम बाकी बचे हुए आटे के बेस बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे जितने भी मेरे बेस बने हैं सभी बेस को बनाकर एकदम तैयार कर दिया है। अब हम चलते हैं चिकन को बनाने के प्रोसेस पर। हम अब चिकन का जो फिलिंग है उसको बनाकर तैयार करते हैं। मैंने गैस पर पैन रख दिया है और पैन में दो टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो गया है, मैंने इसमें ये जो मैरिनेट करा हुआ चिकन था वो सारा चिकन इसमें डाल दिया है। हम किसी भी सूखे मसाले का ऊपर से इस्तेमाल नहीं करेंगे। जो हमने मैरिनेट रेडी किया है इसी को हम डायरेक्टली पकाएंगे। जब तक हमारा चिकन पककर तैयार होगा तब तक हम इसमें यूज़ की जाने वाली वेजिटेबल्स को चॉप कर लेते हैं। तो चलें वेजिटेबल्स को कट करते हैं और देखते हैं हमें कौन-कौन से वेजिटेबल्स चाहिए इसके लिए। तो मैंने इसके लिए यहाँ पे एक प्याज को लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। गाजर को मैंने कद्दूकस किया है पतला पतला, आप चाहें तो इसको भी स्लाइसेस में कट कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी लिया है जिसको स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप अपने पसंद के और भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, जैसे कैप्सिकम हो गया, येलो, रेड, ग्रीन, जो आप चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बस इन तीनों का ही इस्तेमाल किया है। और अब हम इसमें हाफ लेमन स्क्वीज़ कर देंगे ताकि हमारे जो वेजिटेबल्स हैं इनका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो। और एक कटोरी मैंने यहाँ पे वेज मेयोनी लिया है। चलिए हम जाकर अपना चिकन एक बार चेक कर लेते हैं कि चिकन जो है अच्छी तरीके से पका है या नहीं पका है। तो ये देखें जो चिकन है वो काफ़ी अच्छी तरीके से पक चुका है। बस हमें थोड़ा सा और पकाना है ताकि इसका जो पानी है वो एकदम ख़त्म हो जाए। तो ये पकते चिकन में से जितना भी एक्सेस वाटर था वो सब ड्राई हो चुका है। हमारा चिकन एकदम ड्राई हो गया है। अब हम चलते हैं काठी रोल बनाने के प्रोसेस पर। अब हम इसको फिलिंग करने से पहले हम इसको वेजिटेबल ऑयल लगाकर अच्छी तरीके से सेक लेंगे। अगर आप तेल नहीं लगाना है तो आप इसको टोटली स्किप कर सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। मैंने इसको अच्छी तरीके से वेजिटेबल ऑयल लगाकर सेक लिया है। हमारा बेस एकदम क्रिस्पी होकर तैयार हो गया है। अब हम सबसे पहले इसके ऊपर मेयोनेज़ लगाएंगे। बेस पर अच्छी तरीके से मेयोनेज़ स्प्रेड हो चुका है। अब हम इसके ऊपर इसकी स्टफिंग रखेंगे, जो हमने चिकन की स्टफिंग बनाई है।
चिकन की स्टफिंग रखने के बाद हम इसके ऊपर वेजिटेबल्स रखेंगे जो हमने चॉप किए थे। तो हमने वेजिटेबल्स रख दिए हैं। आप इस टाइम पर अपने पसंद की कोई भी एक्स्ट्रा सॉस इसमें मिला सकते हैं। टमाटो सॉस, चिली सॉस या मस्टर्ड सॉस, जो आपको पसंद हो। बट मैंने इसमें कोई भी एक्स्ट्रा सॉस नहीं मिलाई है क्योंकि ये छोटे बच्चों के लिए है। और अब हम इसको एक टिश्यू पेपर लगाकर अच्छी तरीके से रोल कर देंगे ताकि इसको खाते टाइम कोई प्रॉब्लम ना हो। इसी तरीके से हम बाकी बचे हुए सभी काठी रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कमेंट बॉक्स में। और आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।